तो आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी बच्चों के टिफ़िन में बनाने वाली आलू की सब्ज़ी की रेसिपी। आलू की सब्ज़ी हमारी 10 मिनट में बनके तैयार हो जाती है। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पर दो आलू लिए हैं, जिसको हमने हाफ़ कट कर लिया है और इसके बाद हमने इसको वन फोर्थ आलू को लेके एक पतली सी लेयर लेकर यहाँ पर हमने लंबा लंबा सा आलू कट करके तैयार कर लिया। हमने यहाँ पर पतला आलू इसलिए कट किया है ताकि हमारे फ्राई करने में ही जो आलू है ये पूरा पक जाए। इसके बाद आलू हमारा ये बन चुका है तो इसको हमने वॉश कर लिया और वॉश करने के बाद हमने यहाँ पर सूखे कपड़े से इसको पोंछ लिया है। इसके बाद हमने यहाँ पर एक कढ़ाई ली है जिसके अंदर हमने ऐड करा है मस्टर्ड ऑयल। मस्टर्ड ऑयल को हमने अच्छे से गर्म करेंगे ताकि मस्टर्ड ऑयल में कोई स्मेल ना आए। इसके बाद हमने इसके अंदर ऐड किया है जीरा। इसके बाद में हमने जो आलू वॉश किया था उसको इसके अंदर हमने ऐड कर दिया है। तो आलू को हम यहाँ पर फ्राई करेंगे पाँच से सात मिनट के लिए। इतने में जो हमारा आलू है ये फ्राई होके बन के तैयार हो जाता है। हमारा आलू जितने में फ्राई हो रहा है तो हमने यहाँ पर इसकी रखी है मीडियम फ्लेम और इसके अंदर हम थोड़े थोड़े से मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हमने डाला है हाफ़ टेबल स्पून टर्मरिक, जिसको हम बोलते हैं हल्दी, और साथ में हमने डाला है हाफ़ टेबल स्पून यहाँ पर डाला है हमने सॉल्ट। तो दोनों इंग्रेडिएंट हमने इसके अंदर मिक्स कर दिए हैं। हमने यहाँ पर मिर्ची बिल्कुल भी ऐड नहीं की है क्योंकि ये हम बच्चों के टिफ़िन के लिए बना रहे हैं। तो जो हमारे आलू है ये फ्राई हो चुके हैं। इसको अभी हम दो मिनट के लिए और यहाँ पर फ्राई करेंगे। इतने में जो हमारी आलू की सब्ज़ी है ये बनकर रेडी हो जाती है। तो आलू की सब्ज़ी हमारी रेडी है। हमने यहाँ पर एक प्लेट ली है जिसके अंदर हम यहाँ पर जो हमने आलू की सब्ज़ी बनाई है उसको हम इसमें सर्व कर देंगे। यहाँ पर हमने गर्मा गर्म दो परांठे रखे हैं और आलू की सब्ज़ी को आप इसके साथ इंजॉय करें। आलू की सब्ज़ी खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। इस रेसिपी को आप भी ज़रूर ट्राई करें और वीडियो कैसी लगी वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें और आप मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इसी के साथ आप मेरे साथ इंस्टाग्राम पर भी जुड़ सकते हैं। मेरी इंस्टाग्राम की आईडी है madhukirasoi और साथ में आप मुझे यूट्यूब पर भी सब्सक्राइब करें madhukirasoi।